हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं cipla company में आपको जॉब कैसे मिलेगी। job vacancy, बहुत सारी job vacancy निकली है cipla company में और बद्दी हिमाचल में जो फैक्ट्रियां हैं उसमें अभी भर्तियां चल रही हैं। तो दोस्तों कैसे आपको लगना है तो वो मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो उससे पहले आइए जान लेते हैं कि cipla company में वर्क होता कैसे है और क्या-क्या प्रोडक्ट बनते हैं, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए किस प्रकार से टेबलेट बनती हैं और आपको क्या करना होता है, उन्हें चेक करना होता है, उन्हें पैक करना होता है और जो पैक जो मशीन होती है उसको भी ऑपरेट करना होता है। और देखिए इस प्रकार से जो बॉक्स होते हैं उसमें भरना होता है और इन पैकेटों को, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका काम रहेगा कंपनी में और बहुत ही सावधानी से इन बॉक्सों में ये जो पैकेट होते हैं वो भरने होते हैं। और जो कन्वेयर लाइन होती है, जो आप ग्रीन कलर की देख रहे हैं, ये एक कन्वेयर लाइन होती है जिस पर जो पैकेट होते हैं वो चलते जाते हैं। ये पट्टी होती है, इसे मशीन द्वारा घुमाया जाता है तो वो चलती रहती है, ठीक है। तो इनका देखिए वेट भी किया जाता है और पैक किया जाता है। पैक करने के बाद इन्हें गोदाम में रखा जाता है और देखिए एक एक चीज को यहाँ पर चेक किया जाता है कि जो प्रिंटिंग हुई है वो बिल्कुल सही हुई है या नहीं हुई है और जो चीजें हैं वो एकदम एक्यूरेसी से लिखी गई हैं या नहीं लिखी गई हैं। दोस्तों और भी बहुत सारी मशीनें होती हैं, जैसे कि जो सिरप बनाने वाली मशीनें होती हैं, पीने वाली जो दवाई होती है उसको देखिए किस प्रकार से ये ऑटोमेटिक उसमें दवाई भरती है। ये, ये जो मशीनें आप यहाँ पर देख रहे हैं, तो ये ऑटोमेटिक प्रोसीजर होता है जिसमें जो मशीन होती है वो ऑटोमेटिक दवाई को भरती है और वो भी कन्वेयर लाइन पर नीचे चलती रहती है। जैसी भर जाती है उसके बाद कन्वेयर लाइन है उस पर ड्रॉप कर दी जाती है, फिर उसके बाद फिर वो आगे बढ़ जाती हैं। और देखिए ढक्कन जो होते हैं वो भी पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है। जो बोतल के ढक्कन होते हैं वो भी ऑटोमेटिक जा रहे होते हैं ऊपर और ऑटोमेटिक कस रहे होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये ऑटोमेटिक मशीनें होती हैं जिससे जो कंपनी का जो काम करने का तरीका है और जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और देखिए ये जो कैप्सूल बनाने वाली जो मशीनें होती हैं और पैकिंग करने वाली मशीनें होती हैं वो भी सभी ऑटोमेटिक रहती हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से जो मशीन है वो कैप्सूल बना रही है और आराम से कुछ नहीं करना होता है, ऑटोमेटिक प्रिंट कर देती है और प्रिंट एक बार हमें फीड करना होता है। तो ये सारे के सारे जो काम हैं वो ऑटोमेटिक रहते हैं और जो मैनुअल वर्क रहता है वो टेस्टिंग का रहता है। टेस्टिंग कैसे करनी है, ये सारा काम रहता है। और दोस्तों फैक्ट्री में जो ज़रूरत है वो पैकिंग के लिए ज़रूरत है इस टाइम पर बद्दी हिमाचल में, और पैकिंग करनी होती है। और अगर आपने कोई डिप्लोमा किया है, अगर आपने कोई मेडिकल फील्ड से बी फार्मा या डी फार्मा किया है, तो वो आप अगर आपने वो किया है तो आप अच्छे से लग सकते हैं, आपकी सैलरी भी अच्छी रह सकती है कंपनी में, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए बहुत सारी मशीनें होती हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी मशीनें होती हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि आपको जॉब मिलेगी कैसे। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, अपना नाम लिखना है, क्वालिफिकेशन, सिटी और मोबाइल नंबर। तो ये जो डिटेल है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करनी है, जिससे मैं आपको जो कॉन्ट्रैक्टर है उस तक ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुंचा सकूं, जिससे आपकी जल्दी से जल्दी जॉब लग जाए बद्दी हिमाचल में। और भी कई आपका जो शहर है उसके नियरेस्ट अगर कोई कंपनी होगी तो उनका भी कॉन्ट्रैक्टर की जो नंबर होते हैं, ठेकेदार के जो नंबर होते हैं, उनका नंबर मैं प्रोवाइड करा दूंगा या ठेकेदार को आपकी डिटेल पहुंचा दूंगा, जिससे आपको आपको तुरंत जॉब मिल सके और आप जाकर अच्छी खासी जॉब कर सकें, ठीक है। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर लिखना है नाम, क्वालिफिकेशन, सिटी और मोबाइल नंबर, ठीक है। अगर दोस्तों अगर आपके पास कोई कॉल पैसे वाली आए कि पैसे अगर कोई आपसे मांगता है तो आपको किसी को भी पैसे नहीं देने हैं, किसी भी ठेकेदार को या किसी कॉन्ट्रैक्टर को पैसे नहीं देने हैं, ठीक है। जो जो आपकी नौकरी लगेगी वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लगती है, जहां कहीं भी लगती है आपकी नौकरी, ठीक है। तो ये बातें आप ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।